AIIMS के रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन और राम मनोहर लोहिया अस्पताल के डॉक्टर्स ने सुप्रीम कोर्ट के आश्वासन के बाद 11 दिनों से जारी हड़ताल खत्म कर दी है। कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में महिला डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और हत्या के बाद देश भर में डॉक्टर्स के कई संगठन हड़ताल पर थे। एसोसिएशन ने स्टेटमेंट जारी कर कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के आश्वासन पर स्ट्राइक को खत्म किया जा रहा है। स्टेटमेंट में भी कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक हड़ताली डॉक्टरों के खिलाफ किसी भी तरह की दंडात्मक कार्रवाई नहीं होगी, जो राहत की बात है। आरडीए एम्स ने अपने बयान में कहा है कि देशहित और जन भावना के मद्देनजर हम अपनी हड़ताल को खत्म कर रहे हैं। ये फैसला सुप्रीम कोर्ट द्वारा आरजीकर मेडिकल कॉलेज की घटना के संज्ञान लेने और देश भर में हेल्थ वर्कर्स की सुरक्षा के व्यापक मुद्दे को संबोधित करने के बाद लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्टर्स की सुरक्षा के लिए नेशनल टास्क फोर्स के गठन के भी निर्देश दिए हैं, जिसकी आरडीए ने सराहना की है। आरडीए ने अधिकारियों से सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का सख्ती से पालन करने का भी आग्रह किया है। आरडीए ने अपने बयान में साफ किया है कि वे न्याय की अपनी लड़ाई जारी रखेंगे। साथ ही वे केंद्रीय पुलिस अधिनियम की अपनी मांग पर अडिग हैं। एसोसिएशन ने कहा है कि जब तक न्याय नहीं मिल जाता और सुरक्षा दिशा निर्देशों को लागू नहीं किया जाता, तब तक वे ड्यूटी के बाद प्रतीकात्मक विरोध प्रदर्शन जारी रखेंगे। आरडीए ने आगे कहा कि मरीजों की देखभाल उनकी सर्वोच्च प्राथमिकता है और वे अपने कर्तव्यों के प्रति समर्पित हैं। आरडीए एम्स दिल्ली के अध्यक्ष डॉक्टर इंद्रशेखर प्रसाद ने कहा कि हम डॉक्टर हैं, हम जनसेवा करते हैं और हम अपनी मुख्य सेवा जारी रखना भी जानते हैं। हम कभी भी हड़ताल पर नहीं जाना चाहते, लेकिन आरजी कर में हुई घटना इतनी भयानक थी और इसके हमारे स्वास्थ्य प्रणाली में सुरक्षा संबंधी खामियों को उजागर कर दिया, इसलिए हमें हड़ताल पर जाना पड़ा। ये हमारे लिए आसान नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया और एक टास्क फोर्स का गठन किया। हम इसकी सराहना करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आरजीकर घटना में न्याय होगा। हम जल्द से जल्द अपनी ड्यूटी पर लौट आएंगे। आपको बता दें कि इंडियन आईएमए ने बुधवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा को पत्र लिखकर डॉक्टरों पर हमलों से निपटने के लिए कानून लाने की तत्कालीन आवश्यकता का प्रकाश डाला है। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।